लेकिन IT सेक्टर पर आपका स्टांस क्या है क्योंकि भारतिय बाजार में IT सेक्टर में हमने कल अच्छी खासी मस्बूती देखी पिछले एक हफते में आक्शन नजर आ रहा है लेकिन विदेशी बाजार में टेसला के नतीजों के बाद नास्डाक में गिरावट भी रही अब IT सेक्टर ग्लोबल कंसर्ण के साथ भी कनेक्टेड है तो इससे समझते हुए क्या 2023 के लिए IT सेक्टर पर नजर रखनी चाहिए तेजी दिखेगी या फिर कह सकते कि डाउन फॉल या करेक्शन नजर आ सकता वन ओफ यहां पर इस वक्त आक्शन दिख रहा है मैं तो साल जा रहा है ये 2008 के बाद का सबसे बड़ा गिरावट का साल रहेगा 2008 के इंदर आइटी का जो इंडेक्स था वो पचास फीसेदी किरा था इस साल 20 से उपर जादा फीसेदी किरा आए यह जबरदस किरावट आई है, वगर 2008 के बाद एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया था, कि सरकारों ने quantitative easing चालू करी थी, एकॉनमी को उन्होंने काफी money printing की वज़े से मदद करी थी, जिसकी वज़े से 2009 और 10 के अंदर IT सेक्टर में अच्छा comeback हुआ था, तो मुझे नहीं लगता है कि इस समय वैसा होगा, वेकर situation अलग है, इस समय ए, IT stocks गिरे हैं, मगर अभी भी सस्ते नहीं है, बी, मुझे लगता है कि 2023 को लेकर के recessionary concerns और आएंगी, तीसरा, जिन भी IT companies से हम बात कर रहे हैं, हाला कि वह हमें ये तो बता रहे हैं कि attrition को लेकर के चिंताय कम हो रही है, मगर मैं ये भी अगर आप देखें तो एक प्रकार का indication है, कि अगर attrition में गिरावट आ रही है, तो जाहर है कि आपकी company में attrition या sector में attrition कब आता है, जब उस particular skill set की या उस business में growth आ रही होती है, तो अगर attrition कम हो रहा है, तो मैं एक प्रकार से ये भी इसको इस प्रकार पर प्रकार दालूँगा, कि इस समय सेक्टर में एक प्रकार का जो बहुत बड़ी जो rally हमने देखी थी business के अंदर, जो business के अंदर हमने दिखा था, चमक आ रही थी और चमक भी फीकी पड़ रही है, कुल मिलाकर के IT stocks में भी बचना चाहिए, IT stocks को लेने का समय आएगा, मगर मेरे सबसे वह समय मार्च आईपरिल के नतीजों के बाद आएगा,